नमस्कार, स्वागत है आपका Waqt India में। मैं हूं राजन वैद। इस वक्त की जो सबसे बड़ी खबर आई है साम्बा ज़िले से। साम्बा ज़िला में ठंडी खुई के पास जो क्वारंटाइन सेंटर है, वहां पे क्वारंटाइन जिनको किया गया था उनकी ओर से तोड़फोड़ की गई है। वहां जितना भी सामान था उसको उठा उठा के पटका गया। जो क्वारंटाइन सेंटर में जो लोग हैं जिनका टेस्ट किया गया था, हालांकि उनमें से कुछ लोगों की रिपोर्ट नेगेटिव आई, लेकिन उसके बाद भी उनको जाने की वहां से इजाज़त नहीं मिली, जिससे गुस्साए वहां लोगों ने जो है तोड़फोड़ मचाई है वहां पे। इससे पहले भी एक जून को जो है वहां से जिसको एक शख्स जिसको क्वारंटाइन किया गया था वो वहां से भाग गया था और जिसको बाहर बाद में गिरफ्तार किया गया। वैसे ही वहां जो सुविधाएं दी गई हैं क्वारंटाइन सेंटर में, उससे भी जो वहां इनमेट्स से वो खुश नहीं थे और उनका कहना था कि जिनकी रिपोर्ट्स नेगेटिव आई हैं उनको घर जाने दिया जाए, क्योंकि अगर वो अगर वो पॉजिटिव के अगर कांटेक्ट में आएंगे तो अगर उनको कोविड नाइन्टीन नहीं भी है तब भी हो जाएगा और उनकी जान को खतरा हो सकता है। वहीं प्रशासन की अनदेखी का भी इल्ज़ाम इन लोगों का इन लोगों ने लगाया है। इनका कहना है कि जो वहाँ सुख सुविधाएं हैं वो वैसी नहीं हैं जैसी होनी चाहिए। तमाम तरह की उनकी शिकायतें हैं, जिससे गुस्साए आज इनमेट्स ने जो है वहाँ तोड़-फोड़ मचाई है। तमाम जो वहाँ पे प्रशासन के लोग हैं वो पहुँच चुके हैं और उन्होंने इस जो है स्थिति का संज्ञान लिया है और इनमेट्स से बात की है क्वारंटाइन सेंटर में और उनको समझाया है कि जो है जैसे गवर्नमेंट की एस ओ पीस हैं उनको ही फॉलो किया गया है और जो जिनकी रिपोर्ट नेगेटिव आई है और उनका क्या, उनको कब भेजना है और इस पे जो है उनके सीनियर ऑफिसर हैं वही फैसला ले सकते हैं। लेकिन इस वक्त जो स्थिति है वो ऐसी बन गई वहाँ पे कि वहाँ पे तोड़-फोड़ मचाई गई और सभी जो इनमेट्स थे वो देखा गया कि जो भी वहाँ सामान था, चाहे वो बेड थे वहाँ पे, चाहे वो बाकी सामान था, सबको उठाया गया और फेंका गया और जिससे काफ़ी नुकसान हुआ उस क्वारंटाइन सेंटर में। अभी इस इसमें क्या जो है प्रशासन इसमें कार्रवाई करता है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा, लेकिन इस वक्त खासा गुस्सा है जो इनमेट्स हैं इस क्वारंटाइन सेंटर में। अभी के लिए इतना ही, देखते रहिए Waqt India.